दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज को देखेंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। पहली खबर में देखिए, बिहार झारखंड सहित तेरह राज्यों के राज्यपाल बदले गए। राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर बिहार के और सीपी राधाकृष्णन झारखंड के नए राज्यपाल बनाए गए। जी हाँ देखिए, राष्ट्रपति ने बिहार झारखंड सहित तेरह राज्यों के राज्यपाल बदले की अधिसूचना जारी कर दी है। बिहार के राज्यपाल फागू चौहान को मेघालय का गवर्नर बनाया गया है और हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर को बिहार का राज्यपाल बनाया गया है। वहीं झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस को महाराष्ट्र का राज्यपाल बनाया गया है और सीपी राधाकृष्णन को झारखंड का राज्यपाल बनाने की अधिसूचना राष्ट्रपति भवन से जारी कर दी गई है। वहीं देखिए, अयोध्या केस का फैसला सुनाने वाले पीठ का हिस्सा रहे मूर्ति एस अब्दुल नाजिर को आंध्र प्रदेश का राज्यपाल बनाया गया है। वहीं आंध्र प्रदेश के राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन को छत्तीसगढ़ का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। वहीं छत्तीसगढ़ के राज्यपाल अनुसुईया उइके को मणिपुर का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। वहीं मणिपुर के राज्यपाल ला गणेशन को नागालैंड का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। बड़ी खबर में देखिए, अब बार बार नहीं देना होगा बीपीएससी पीटी का एग्जाम, तीस सितंबर को होगी कंबाइंड परीक्षा। जी हाँ देखिए, बिहार लोक सेवा आयोग की तैयारी करने वाले छात्र छात्राओं के लिए आयोग ने बड़ा फैसला लिया है। अब छात्र छात्राओं को बीपीएससी की पीटी की परीक्षा बार बार नहीं देनी पड़ेगी। बिहार लोक सेवा आयोग आगे से कई मिलती जुलती परीक्षाओं के लिए कंबाइंड परीक्षा लेगा। हालांकि इसके लिए अलग अलग मेरिट तैयार किया जाएगा, रिजल्ट भी अलग अलग दिया जाएगा। इसके लिए तेईस सितंबर को उनहत्तर कॉमन पीटी परीक्षा होगी। बिहार लोक सेवा आयोग के चेयरमैन अतुल प्रसाद ने कहा कि ई ऑप्शन को लेकर अभ्यर्थियों की मांग रही थी कि उसको हटाया जाए, इसके बारे में भी सभी की राय ली जाएगी। उसके बाद आयोग इस पर निर्णय लिया जाएगा। आने वाले समय में बिहार लोक सेवा आयोग परीक्षा के सेंटर को लेकर अभ्यर्थियों से ऑप्शन भी पूछेगा। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में तेज हवाएं चलने का अलर्ट, मौसम विभाग ने जारी की चेतावनी। जी हाँ देखिए, मौसम विभाग ने बिहार में तेज हवाएं चलने का अलर्ट जारी किया है। राज्य भर में अगले 24 घंटे के भीतर 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल सकती है। ऐसे में नदी में नाविकों और यात्रियों को सावधानी बरतने की चेतावनी दी गई है। वहीं देखिए, राज्य में फिलहाल बारिश का कोई अनुमान नहीं है। वहीं तापमान में बढ़ोतरी से ठंड का असर भी कम होने लगा है। मौसम विभाग के ताजा अलर्ट के मुताबिक 13 February तक राज्य में सतही हवा की रफ्तार 20 से 30 किलोमीटर प्रति घंटा रहने के आसार है। साथ ही झोंके के साथ हवा की रफ्तार 35 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। इसीलिए अगले 24 घंटे के भीतर नदी में नाविकों और नाव से यात्रा करने वाले यात्रियों को खास सावधानी बरतने की सलाह दी गई है।
बड़ी खबर में देखिए, सीबीएसई दसवीं और बारहवीं परीक्षा में परीक्षार्थियों को स्कूल ड्रेस और आई कार्ड के साथ ही मिलेगा परीक्षा केंद्र में प्रवेश। जहाँ देखिए, सीबीएसई ने दसवीं और बारहवीं परीक्षार्थियों को स्कूल आई कार्ड के साथ परीक्षा केंद्र पर जाने का निर्देश दिया है। सभी परीक्षार्थियों को यूनिफॉर्म और स्कूल आई कार्ड के साथ प्रवेश मिलेगा। बोर्ड द्वारा इसकी जानकारी प्रवेश पत्र के साथ सभी स्कूल प्राचार्य को भी दे दी गई है। बोर्ड की माने तो हर साल बड़ी संख्या में नॉन अटेंडिंग छात्र दसवीं और बारहवीं की परीक्षा में शामिल होते हैं। ऐसे छात्रों की पहचान के लिए स्कूल आई कार्ड के साथ केंद्र पर आने का निर्देश दिया गया है। वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सीबीएसई दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा 15 फरवरी से शुरू होगी। बारहवीं की मुख्य परीक्षा 20 फरवरी से और दसवीं की मुख्य परीक्षा 27 फरवरी को ली जाएगी। इससे पहले 15 फरवरी से माइनर विषय की परीक्षा ली जाएगी। पटना जोन से कुल दो लाख नब्बे हजार परीक्षार्थी शामिल होंगे। इसमें बिहार से डेढ़ लाख परीक्षार्थी शामिल होंगे। वहीं दसवीं बोर्ड की परीक्षा 21 मार्च तक और बारहवीं की 4 अप्रैल तक चलेगी। बड़ी खबर में देखिए, जीतनराम मांझी ने बिहार में शुरू की गरीब संपर्क यात्रा, इशारों इशारों में नीतीश पर बरसे। जी देखिए, बिहार में सियासी यात्राओं के दौर में हिंदुस्तान आवाम मोर्चा के मुखिया जीतनराम मांझी ने भी अपनी यात्रा शुरू कर दी है। पूर्व सीएम मांझी ने रविवार को नवादा जिले के कावाकोल से गरीब संपर्क यात्रा की शुरुआत की। इस दौरान वे इशारों इशारों में ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर बरसे। उन्होंने शराबबंदी कानून में संशोधन करने की मांग की तो अधिकारियों को भ्रष्ट बताया है। बता दें कि सीएम नीतीश भी राज्य में समाधान यात्रा निकाल रहे हैं। इसके अलावा कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा और चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर की जन सुराज यात्रा भी चल रही है। अब जीतनराम मांझी की भी यात्रा पर निकलने से सियासी महकमे में हलचल शुरू हो गई है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के नए गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर बोले, बिहार में किसकी सरकार है इन बातों से फर्क नहीं पड़ता है। जी हाँ देखिए, बिहार के नए राज्यपाल के तौर पर राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर नियुक्त किए गए हैं। राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने इस बड़ी जिम्मेदारी देने के लिए केंद्र सरकार को धन्यवाद देते हुए कहा कि यहाँ उन्हें काम करने का मौका मिला है, इससे खुशी की बात क्या हो सकती है। बता दें कि राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर बीजेपी के वरिष्ठ नेता रह चुके हैं। उनसे जब नीतीश कुमार के नेतृत्व में बिहार में चल रही महागठबंधन की सरकार के संबंध में सवाल किया गया तो उन्होंने जवाब देते हुए कहा कि बिहार में किसकी सरकार है इससे फर्क नहीं पड़ता है। गैर बीजेपी शासित राज्य का राज्यपाल नियुक्त किए जाने पर उन्होंने कहा कि सरकार तो सरकार है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है वह किस पार्टी की है। पिछले अनुभव को देखते हुए केंद्र सरकार ने उन्हें एक बड़े राज्य बिहार की जिम्मेदारी दी है। वहीं बिहार के राज्यपाल रहे फागू चौहान को मेघालय भेजा गया है।
बड़ी खबर में देखिए, आर्सेनिक जल ने बिहार के 18 जिलों में बढ़ाया कैंसर का खतरा, पटना का मनेर बना हॉट स्पॉट। जी देखिए, बड़ी खबर है, बिहार के 38 जिलों में से 18 जिलों ने भूजल में आर्सेनिक की उच्च मात्रा पाई गई है। इन जिलों के लोग विश्व स्वास्थ्य संगठन की 10 माइक्रोन प्रति लीटर की स्वीकार्य सीमा से अधिक आर्सेनिक सांद्रता वाला पानी पी रहे हैं। ऐसे में इस समय आर्सेनिक युक्त पानी पीने से कैंसर के काफ़ी मामले सामने आ रहे हैं। वहीं बिहार में सबसे ज़्यादा प्रभावित जिला बक्सर, भोजपुर और भागलपुर के हैं, लेकिन पटना का मनेर ब्लॉक इस समय कैंसर के मरीजों का हॉट स्पॉट बना हुआ है। पिछले कुछ वर्षों में प्रखंड की कई पंचायतों में कैंसर के मामले बढ़े हैं। कई मामले में तो कैंसर की वजह से कई लोगों की मौत भी हो चुकी है। बड़ी खबर में देखिए, दरभंगा में बनकर तैयार हुआ देश का दूसरा सबसे बड़ा आईटी पार्क, मिथिला को तारामंडल के बाद मिलेगा दूसरा उपहार। जी हाँ, लहरियासराय के रामनगर में देश का दूसरा सबसे बड़ा आईटी पार्क बनकर तैयार हो चुका है। तारामंडल के बाद आईटी पार्क इस वर्ष दरभंगा को मिलने वाला दूसरा उपहार होगा। भवन निर्माण एजेंसी के सूत्रों की माने तो मार्च तक भवन निर्माण का कार्य पूरा कर लिया जाएगा। इसके बाद इस भवन को संबंधित विभाग के सुपुर्द कर दिया जाएगा। लगभग नौ दशमलव अट्ठाईस करोड़ की लागत से बनने वाले इस हाईटेक आईटी पार्क में लग्जरी सुविधा होगी। विदेशों की डेढ़ दर्जन से अधिक कंपनियां इस पार्क में ऑफिस खोलेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह देश का दूसरा सबसे बड़ा आईटी पार्क बन रहा है। हालांकि बिहार में पहले भी एक आईटी पार्क बना था, लेकिन लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ साथ अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस इसे देश का दूसरा सबसे बड़ा आईटी पार्क कह सकते हैं। यहाँ सभी तरह की सुविधाएं होगी। आईटी से जुड़े लोगों को अब दूसरे जगह जाने की जरूरत नहीं है। दरभंगा आईटी पार्क की स्थापना से मिथिला समेत पूरे बिहार के आईटी सेक्टर से जुड़े युवाओं को लाभ मिलेगा। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के कैंसर के मरीजों के लिए अच्छी खबर, अप्रैल तक पटना एम्स में शुरू हो जाएगा इलाज। जी हाँ देखिए, बिहार में कैंसरग्रस्त मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती ही जा रही है। बिहार में कैंसर का समुचित इलाज नहीं होने के कारण उन्हें इलाज के लिए दिल्ली या फिर मुंबई जाना पड़ता है। अगले दो माह में बिहार के कैंसर मरीजों के लिए केंद्र सरकार पटना में ही इलाज की व्यवस्था करने जा रही है। पटना एम्स में दो माह के अंदर कैंसर के इलाज शुरू हो जाने का आश्वासन पटना के सांसद को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने पिछले दिनों मुलाकात के दौरान दिया था। बता दें कि पूर्व केंद्रीय मंत्री और पटना साहिब से भाजपा सांसद रविशंकर प्रसाद ने पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि अब कैंसर के इलाज की सुविधा पटना में ही उपलब्ध होगी। उम्मीद है कि आने वाले दो से तीन महीनों में पटना एम्स में इसका प्रॉपर इलाज शुरू हो जाएगा। उन्होंने कहा कि पिछले दिनों उन्होंने दिल्ली में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया से मुलाकात की थी। इसी दौरान बिहार में कैंसर की समस्या निपटने के लिए पटना एम्स में इसके इलाज की पर्याप्त व्यवस्था करने का आग्रह किया था, ताकि कैंसर रोगी और उनके परिजनों को इलाज के लिए बिहार से बाहर न जाना पड़े।
बड़ी खबर में देखिए, अब जमीन रजिस्ट्री से पहले स्थल की जांच करेंगे सब रजिस्ट्रार, जाने क्यों बार बार बदल रहा है नियम। जी हाँ देखिए, जमीन के रजिस्ट्री के नियम में आए दिन में संशोधन हो रहे हैं। प्रशासन की कोशिश है कि जमीन के रजिस्ट्री में जारी भ्रष्टाचार को कम किया जा सके। अब बताया जा रहा है कि जमीन रजिस्ट्री से पूर्व अब फिर से जिला अवर निबंधक व मुसब्बिल अवर निबंधक जमीन के किस्म की जाँच करेंगे। मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग ने इसको लेकर निर्देश जारी कर दिया है। विभाग ने यह फैसला जमीन रजिस्ट्री की किस्म व संरचना युक्त भवन को छिपाकर सरकारी राजस्व को नुकसान पहुंचाने का मामला उजागर होने के बाद लिया है। स्थानीय स्तर पर अब एक पत्र जारी कर दिया गया है। बड़ी खबर में देखिए, बीपीएससी पीटी परीक्षा में उत्तर के पांच ऑप्शन एग्जाम देकर निकले अभ्यर्थी बोले पॉलिटिक्स, साइंस और हिस्ट्री से ज्यादा प्रश्न पूछे गए। जी हाँ देखिए, बिहार लोक सेवा आयोग के अड़सठवें संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा 12 फरवरी रविवार को हुई। बीपीएससी के अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र में एंट्री देना 10 बजे से शुरू हो गया, 11 बजे तक एंट्री जारी रही। वहीं दोपहर 12 बजे से परीक्षा शुरू हुई और परीक्षा 2 बजे तक चलती रही। एग्जाम के बाहर निकले अभ्यर्थियों ने बताया कि इस साल के सवाल पिछले बार से अपग्रेड पूछे गए हैं। डेप्थ में पूछे गए कई सवाल थे। डाटा से रिलेटेड क्वेश्चन की संख्या ज़्यादा रही थी। वहीं आगे अभ्यर्थियों ने बताया कि करंट अफेयर से भी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे। पॉलिटिक्स, साइंस और हिस्ट्री से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए। इसके अलावा विकल्प के विकल्प में भी बदलाव किए गए। पांचवें विकल्प में इनमें से कोई नहीं या इनमें से सभी शामिल किए गए थे। साथ ही आपको बता दें कि इस परीक्षा का रिजल्ट 27 मार्च 2023 को जारी कर दिया जाएगा। वहीं इंटरव्यू 11 अगस्त 2023 को होना है और फाइनल रिजल्ट 9 अक्टूबर 2023 को आएगा। बड़ी खबर में देखिए, women's T twenty world cup में भारत की पाकिस्तान पर पांचवी जीत, सात विकेट से जीता पहला मुकाबला। जी हाँ देखिए, जेमिमा रोड्रिग्स और ऋचा घोष की अर्धशतकीय पारी के दम पर भारतीय टीम ने women's T twenty world cup में जीत से आगाज किया है। हरमनप्रीत कौर की लीडरशिप में उतरी टीम इंडिया ने अपने पहले मुकाबले में पाकिस्तान को सात विकेट से हरा दिया है। वहीं भारतीय टीम अपना अगला मुकाबला 15 फरवरी को केपटाउन में वेस्टइंडीज के खिलाफ खेलेगी। यह टीम इंडिया की वर्ल्ड कप में पाक पर पांचवी जीत है। वीमेंस टी ट्वेंटी क्रिकेट के इतिहास में भारत ने पाकिस्तान को ओवरऑल ग्यारह बार हराया है। अगली खबर में देखिए, बिहार पुलिस में सिपाही के पदों पर बम्पर भर्ती, तीन महीने के अंदर होगी बहाली, जाने पूरा अपडेट। जी हाँ देखिए, बिहार में पुलिस सिपाही की तैयारी कर रहे बेरोजगार युवाओं के लिए अच्छी खबर है। बिहार पुलिस में सिपाही के पदों पर विज्ञापन जारी होने के तीन महीने के अंदर हो बहाली कर दी जाएगी। केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के अध्यक्ष एवं पूर्व डीजीपी डॉक्टर संजीव कुमार सिंघल उर्फ एस के सिंघल ने ये बात कही है। बता दें कि आने वाले दिनों में बिहार पुलिस में करीब सड़सठ हजार से ज़्यादा पदों पर भर्ती की जाएगी।
इसमें करीब आधे पद सिपाही और उसके समकक्ष पोस्ट होंगे। वहीं देखिए, केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के अध्यक्ष एस के सिंघल ने शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इसकी जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि पुलिस विभाग में अलग अलग पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन निकाले जाएंगे। वहीं नोटिफिकेशन जारी होने के तीन महीने के भीतर बहाली कर दी जाएगी, यानी कि अभ्यर्थियों को ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। घर में देखिए, स्वास्थ्य विभाग में एक लाख साठ हजार बहाली, डॉक्टर नर्सों की गृह जिलों में होगी तैनाती, मंत्री तेजस्वी यादव का बड़ा ऐलान। जी हाँ देखिए, बिहार के सरकारी अस्पतालों में काम करने वाले डॉक्टर और नर्सों की गृह जिलों में पोस्टिंग होगी। उप मुख्यमंत्री सह स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव ने राज्य के चौबीस जिलों में फाइलेरिया उन्मूलन के लिए सर्वजन दवा सेवन अभियान की शुरुआत करते हुए यह घोषणा की है। उप मुख्यमंत्री ने ज्ञान भवन में आयोजित कार्यक्रम में खुद विभागीय अधिकारियों के साथ दवा खाकर अभियान का आगाज किया। इस मौके पर विभाग की ओर से चलाई जा रही योजनाओं का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि सरकार का प्रयास तभी सार्थक होगा जब हम टीम के रूप में काम करें। सरकार की कोशिश है कि चिकित्सा कर्मियों को कोई परेशानी न हो, इसके लिए डॉक्टर व नर्सों की गृह जिले में तैनाती की जाएगी। अस्पतालों का कायाकल्प होगा, पुराने भवनों के स्थान पर नए भवन बनाए जाएंगे और कुछ का जीर्णोद्धार होगा। मरीजों की सुविधा के लिए विभाग एक लाख साठ हजार नौकरी देगा। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।